Hey guys, welcome back. जैसा कि आप सब जानते हो कि अभी एसएसबी का वैकेंसी चल रहा है, जिसमें फिजिकल लिया जा रहा है और ये फिजिकल लगभग फरवरी तक लिया जाएगा। ओके, तो इस Video me mai ये बताऊंगा कि जिसका वेट कम हो रहा है या फिर जिसका वेट ज़्यादा हो रहा है वो डिस्क्वालीफाई होगा या फिर क्वालिफाइड होगा या फिर क्या होगा, और इसको लेकर वेट कितना चाहिए। ओके, तो आप बने रहो हमारे साथ, मैं इस Video में सब कुछ बताऊंगा। तो गाइज़, अगर आपने मेरा पहले वाला Video नहीं देखा, पहले वाला Video में मैंने ये बताया है कि एसएसबी का फिजिकल कैसे कैसे हुआ, यानी कि स्टार्टिंग टू एंड तक मैंने सब कुछ बता दिया है। ओके, तो इस Video में मैं हाइट बताऊंगा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बारे में थोड़ा सा बताऊंगा, क्योंकि बच्चे अभी भी पूछ रहे हैं कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में क्या-क्या हो रहा है, क्या-क्या नहीं हो रहा है। ओके, और कुछ लोग तो ये भी पूछ रहे हैं कि लिफाफा लेके जाना है या नहीं लेके जाना है। तो गाइज मैं डायरेक्ट बता दे रहा हूँ, गाइज आपको जो है ना एक एडमिट कार्ड और एक वन आईडी प्रूफ के अलावा कुछ भी नहीं लेके जाना है, एक छोटा सा कागज़ भी नहीं लेके जाना है। ओके, तो डॉक्यूमेंट वाली बात आप अच्छे से समझ गए होंगे, आपको कुछ भी नहीं लेके जाना है। तो अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं वेट से, ठीक ना। वेट आपका ये टेबल के अनुसार होना चाहिए, ये टेबल है फीमेल का। ओके, तो इस Video को आप पॉज करके स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ये मेल का है। ओके, आप देख सकते हो ऊपर में मेल लिखा हुआ है, ये इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और जिसको पढ़ने में प्रॉब्लम होगी इसको मैं अभी पढ़ के सुना दूंगा लास्ट में। लेकिन अब बात ये आती है कि जिसका वज़न कम हो रहा है, जिसका वेट कम हो रहा है या फिर जिसका वेट ज़्यादा हो रहा है, उसका क्या होगा। तो उसका गाइस वो डिस्क्वालीफाई नहीं होंगे, सबको जो है टाइम दिया जाएगा। जिसका चेस्ट कम होगा वो डिस्क्वालीफाई हो सकता है, लेकिन जिसका वेट कम होगा वो डिस्क्वालीफाई नहीं होगा, उसको जो है medical तक का टाइम दिया जाएगा। मान लो कि आपकी वैकेंसी है, आप अगर आपका वेट कम हो जाता है या फिर ज़्यादा हो जाता है तो आपको medical तक का टाइम दिया जाएगा कि आपका जब तक medical ना हो जाए तब तक आप वेट को इतना घटा लीजिए या फिर इतना बढ़ा लीजिए। ओके, तो अब मैं ये पढ़ के सुना दे रहा हूँ क्योंकि बहुत से लोगों को प्रॉब्लम हो सकता है। अगर आपका हाइट जो है, उम, एक साठ है तो आपका वेट छियालीस से छप्पन के बीच होना चाहिए, अगर आपका एज अठारह से बाईस है, ये मेल का है। ओके, एक बासठ हाइट है तो सैंतालीस से अंठावन के बीच वेट होना चाहिए। एक चौंसठ हाइट है तो फोर्टी एट से फिफ्टी नाइन के बीच होना चाहिए। एक छियासठ है तो फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव से सिक्सटी पॉइंट फाइव तक होना चाहिए। एक अड़सठ है तो फिफ्टी वन से सिक्सटी टू होना होना चाहिए। वन सेवेंटी है तो फिफ्टी टू से सिक्सटी फोर होना चाहिए। वन सेवेंटी टू है तो फिफ्टी फोर से सिक्सटी सिक्स होना चाहिए। वन सेवेंटी फोर है तो फिफ्टी फाइव से सिक्सटी सेवन होना चाहिए। वन सेवेंटी सिक्स है तो फिफ्टी सिक्स पॉइंट फाइव से सिक्सटी नाइन होना चाहिए। वन सेवेंटी एट है तो फिफ्टी सेवन पॉइंट फाइव से सेवेंटी पॉइंट फाइव होना चाहिए। वन एट्टी है तो फिफ्टी नाइन से सेवेंटी टू होना चाहिए। वन एट्टी टू है तो सिक्सटी वन से सेवेंटी फोर पॉइंट फाइव होना चाहिए। ये था कुल जितना भी था ये टोटल अठारह से बाईस एज का था, ठीक ना। यहाँ पे ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी सेवन तक का है, ये आप पढ़ सकते हैं, ओके। तो अब मैं फीमेल का बता दूँ, जिसका हाइट वन फोर्टी एट है उसका वेट थर्टी फोर पॉइंट फाइव से फोर्टी टू पॉइंट फाइव तक होना चाहिए। जिसका वन फिफ्टी है उसका थर्टी सिक्स पॉइंट फाइव से फोर्टी फोर पॉइंट फाइव तक होना चाहिए। जिसका वन फाइव थ्री है उसका थर्टी एट से फोर्टी सिक्स होना चाहिए। जिसका वन फाइव फाइव है थर्टी एट पॉइंट फाइव से फोर्टी सेवन पॉइंट फाइव होना चाहिए। जिसका वन फाइव एट है फोर्टी पॉइंट फाइव से फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव। जिसका वन सिक्सटी है फोर्टी वन पॉइंट फाइव से फिफ्टी पॉइंट फाइव। जिसका वन सिक्सटी थ्री है फोर्टी थ्री से फिफ्टी टू पॉइंट फाइव। जिसका वन सिक्सटी फाइव है फोर्टी फोर से फिफ्टी फोर। जिसका वन सिक्सटी एट है फोर्टी फाइव से फिफ्टी फाइव होना चाहिए, ओके। तो ये था अठारह से बाईस एज वाले के लिए, और ये ट्वेंटी थ्री से ट्वेंटी सेवन तक है, इतना आप पढ़ सकते हो, नो प्रॉब्लम। तो आप गाइज मैं आशा करता हूँ कि आप वीडियो को देखकर समझ गए होंगे पूरा और आपका सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। तो आप बिना कंफ्यूज किए जाए और अपना बेस्ट दे देकर वहाँ पे आए, ओके। आप जितना बेस्ट हो सकता है उतना बेस्ट दे के आए, आप पॉजिटिव थिंक में जाए, ओके। तो मेरी तरफ से आपको best of luck, bye bye, take care. Guys इसके बाद मेरा वीडियो आने वाला है कि मतलब एग्ज़ाम कब होगी और एग्ज़ाम का मेरिट किस आधार पे बनेगा और एग्ज़ाम या typing कब होगी, यानी सब कुछ इसके बाद मैं दूंगा। और लगभग कितने फॉर्म भरे गए हैं इसमें, कंपटीशन लेवल कितना का है, मतलब कितने बच्चे पे कितना का कंपटीशन है, ये सब मैं बताऊंगा नेक्स्ट Video में। आप नीचे कमेंट करें, आपको कोई भी डाउट हो तो नीचे कमेंट करें।